AVN hip में MRI की क्या सिग्निफिकेंस है और आप MRI की फाइंडिंग्स को किस तरह से इंटरप्रेट कर सकते हैं, यानी किस तरह से समझ सकते हैं। हेलो, मैं doctor Rohit Lamba, consultant orthopaedic और Joint Replacement Surgeon, Gurgaon से। आज बात करते हैं AVN hip में MRI की सिग्निफिकेंस क्या रहती है और उसकी रिपोर्ट को किस तरह से हम समझें। अक्सर हमारे पास मरीज़ अपनी रिपोर्ट भेजते हैं और पूछते हैं कि हमने MRI कराया अपने हिप का, हिप में दर्द था, MRI कहा गया, MRI कराया और उसमें AVN आ गया है और स्टेज वन, टू, स्टेज थ्री, स्टेज फोर इस तरह से अलग अलग फाइंडिंग दी होती है और सबको ये लगता है कि अब AVN डिटेक्ट हो गया है तो इसका मतलब अंत में हमारा hip replacement ही होना है और AVN का डायग्नोसिस सुनते ही सबको डर लगने लगता है। तो आज इस तरह की मिसकंसेप्शंस को दूर करते हैं। हर AVN स्टेज का मतलब ये नहीं है कि आपको hip replacement की ज़रूरत पड़ेगी, अर्ली स्टेजेस में आप इसको बचा सकते हैं। तो सबसे पहले समझ लें कि इसकी क्लासिफिकेशन यानी कि स्टेजिंग क्या है। ये स्टेजिंग का नाम, इस क्लासिफिकेशन का नाम है फिकट एंड आर्ले क्लासिफिकेशन, जिसमें कि स्टेज वन, टू, थ्री और फोर दिए गए हैं। एक स्टेज ज़ीरो भी है जो इस बीमारी के शुरू होने से जस्ट पहले की स्टेजिंग है। तो स्टेज वन अगर आपका, आपकी MRI की रिपोर्ट में दिया गया है स्टेज वन फिकट आर्ले क्लासिफिकेशन, तो उसका क्या मतलब रहता है? ऐसी कंडीशन में मरीज़ को नॉर्मली हिप में दर्द होना शुरू होता है, आमतौर से ग्रॉइन एरिया में दर्द शुरू होता है और आगे की तरफ, हिप के आगे की तरफ आपको दर्द महसूस होता है। खड़े होने पर, चलने फिरने पर आपको दर्द महसूस होगा। इस स्टेज में अगर आप एक्सरे कराते हैं तो एक्सरे बिल्कुल नॉर्मल आता है। एक्सरे में आप इस, इस स्टेज में कुछ भी नहीं पता कर पाते, इसलिए इस स्टेज पर MRI कराना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और क्योंकि ये बहुत अर्ली स्टेज है तो इस स्टेज पर ही इंटरवीन करने से, इसका ट्रीटमेंट करने से हम इस बीमारी को आगे बढ़ने से रोक सकते हैं ताकि वो सर्जरी की, ऑपरेशन की स्टेज तक ना पहुंचे। तो इस स्टेज में एक्सरे तो आपका बिल्कुल क्लियर रहता है, लेकिन इसके अलावा MRI अगर आप कराते हैं तो उसमें ओवरऑल आपको बोन मैरो एडिमा मिलता है, यानी कि हड्डी के अंदर अगर आप एक्सरे की फिल्म में देखें तो पूरा सफ़ेद सफ़ेद हो रखी होती है वो हड्डी, जहाँ जहाँ आपको एवैस्कुलर नेक्रोसिस होता है। तो ये बेसिकली वो दिखाता है, ये दर्शाता है कि आपकी हड्डी में ब्लड की सप्लाई रुक रही है, क्योंकि ब्लड अंदर पहुंचा लेकिन वो वापस नहीं आ पा रहा है। किसी कारणवश ब्लड की जो छोटी-छोटी कोशिकाएं थी वो उसमें खून जम गया है या वो वो कोलैप्स कर गई हैं, जिसके कारण से ब्लड का नॉर्मल फ्लो नहीं बन पा रहा। तो ब्लड, हड्डी के अंदर ब्लड जितना रहता है वो प्रेशर बढ़ाता रहता है और उस प्रेशर बढ़ने के कारण स्टेज वन में बोन मैरो इडीमा नज़र आता है। अब ऐसी स्टेज में एक और इसी से मिलती जुलती एक बीमारी भी रहती है जो कि बहुत कॉमन भी है, फीमेल्स में पोस्ट प्रेगनेंसी बहुत कॉमनली देखी जाती है और वो भी इस तरह का हिप पेन प्रोड्यूस करती है और बहुत सिवियर पेन रहता है उसमें, और MRI पर भी उसमें एक कश्मकश बनी रहती है कि कहीं ये वो बीमारी तो नहीं एवास्कुलर नेक्रोसिस की जगह।
उसमें सिंपल डायग्नोसिस के इस पर रहता है कि हमारा पहले दिक्कत क्या थी, क्या एवैस्कुलर नेक्रोसिस होने के लिए कोई ऐसा ऐसा कोई फैक्टर था जिसके कारण बनता था। और MRI पर अगर हमें पूरी बॉल ऑफ फीमर में, पूरी हेड ऑफ फीमर में वाइट वाइट पिक्चर नज़र आती है तो वो more in favour of that other diagnosis जाती है, जिसको कहते हैं ट्रांजिएंट ऑस्टियोपोरोसिस। ट्रांजिएंट ऑस्टियोपोरोसिस और एवैस्कुलर नेक्रोसिस स्टेज वन में एक जैसे दिख सकते हैं, बट एक अच्छी जगह से कराया हुआ MRI, एक थ्री टेस्ला मशीन पर कराया हुआ MRI इसको आराम से डिस्टिंग्विश कर सकता है। साथ ही आपके डॉक्टर आपको बता सकते हैं कि इस ये कि इन दोनों में से कौन सी बीमारी है, क्योंकि ट्रांजिएंट ऑस्टियोपोरोसिस का ट्रीटमेंट बहुत ही सिंपल है, जिसमें रेस्ट और विटामिन डी और कैल्शियम सप्लीमेंटेशन से चार से छः हफ्ते के अंदर अंदर आप काफ़ी हद तक बेटर महसूस करने लगते हैं। तो ये तो रही स्टेज वन की बात। स्टेज टू कब होता है? स्टेज टू अगर आपकी रिपोर्ट में लिखा है तो उसका मतलब क्या है? स्टेज टू का मतलब ये है कि अब आपकी बॉल के अंदर कुछ अलग फीचर्स आने शुरू हो गए हैं, जैसे कि छोटी छोटी सिस्ट बन जाना, एक लोकलाइज्ड एक एरिया बन जाना जो अलग से डिमार्केट होकर दिखता है MRI की फिल्म पे कि इतने पूरी बॉल ऑफ फीमर के में एक लोकल एरिया आपका नेक्रोज हो रहा है, यानी कि बोन आपकी डेड हो रही है। अब क्योंकि उसकी ब्लड सप्लाई डैमेज हो गई थी तो बोन उस, उस उतने एरिया की जहाँ जहाँ फाइनली डिमार्केशन के बाद ब्लड नहीं पहुँच पा रहा था, वहाँ वहाँ उतने एरिया में बोन डेड होने लगती है और वो अलग से वो एरिया दिखने लगता है आपके MRI पर। अब स्टेज टू एक इंपॉर्टेंट स्टेज है, क्योंकि इससे एक कदम आगे जाते ही आपके पास सिर्फ hip replacement का ऑप्शन बचता है, और अगर हम इस स्टेज पर रोक लेते हैं तो हम इसको या तो दवाइयों से, बेड रेस्ट से या फिर कोर डिकम्प्रेशन के द्वारा हम इस स्टेज को अगर रोक लेते हैं तो आपका नॉर्मल नेचुरल हिप आपको आपका कायम रहता है और आपको hip replacement की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो स्टेज टू में हम MRI पर और क्या देखते हैं साथ में, एक आ, हम कैलकुलेट करते हैं करबूल्स एंगल। अब करबूल्स एंगल यूजुअली ये रहता है जो कि रेडियोलॉजिस्ट हमें बताते हैं, अब MRI के दो फिल्मों में अलग अलग व्यूज़ में देख के कि total 360 degree of the head का जो है उसमें से कितना डिग्री इन्वॉल्व है। अगर वो दो दो व्यूज़ में टोटल मिला के 240 डिग्री से ऊपर रहता है तो ऐसे केसेस में प्रोग्नोसिस यानी कि उसका बिना ऑपरेशन के ठीक होने का चांसेस बहुत कम रहते हैं। और जितना वो कम से कम रहता है, इससे 240 से जितना नीचे रहता है उतने ही आपके नॉन ऑपरेटिवली यानी बिना सर्जरी के ठीक होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इस कारण से स्टेज टू में ये देखना बहुत ज़रूरी रहता है। तो अगर आपकी रिपोर्ट में स्टेज वन या स्टेज टू लिखा है तो इसके ऊपर बहुत घबराने की ज़रूरत नहीं है। हर AVN का मतलब hip replacement नहीं है। अब चलें स्टेज थ्री की तरफ। स्टेज थ्री में एक्स्ट्रा क्या होता है? स्टेज टू में आपकी बॉल में सिस्ट बन गए थे अलग अलग जगह पर, वहाँ पे बोन स्क्लेरोज हो गई थी। अब जब ऐसे स्टेज में इससे ऊपर, अब जब क्यों, क्योंकि बोन आपकी डेड हो गई है और वो कमज़ोर हो गई है, तो अगर वो बोन धंस जाती है तो उसके ऊपर जो कार्टिलेज रहता है, कार्टिलेज और उसके नीचे की सबकॉन्ड्रल बोन वो कोलैप्स कर जाती है। तो ये MRI में एक अलग स्पेशल एक लाइन की तरह दिखता है जिसको क्रिसेंट साइन कहते हैं। तो जब क्रिसेंट साइन हमें दिखना शुरू हो जाता है, इसका मतलब यह है कि सबकॉन्ड्रल बोन कोलैप्स कर चुकी है, यानी कि आपकी बॉल बॉल की जो स्फेरिकल शेप थी वो स्फेरिकल नहीं रही, अब वो शेप ख़राब हो चुकी है और ये स्टेज थ्री मानी गई है। अब स्टेज थ्री पहुंच जाने के बाद सबसे सिग्निफिकेंट फ़र्क आपकी ट्रीटमेंट में क्या रह जाता है कि अब इस स्टेज पर आने के बाद कोर डिकम्प्रेशन आपके लिए सक्सेसफुल नहीं होगा। तो ये अगर स्टेज थ्री में हम कोर डिकम्प्रेशन या स्टेम सेल ग्राफ्टिंग या बोन ग्राफ्टिंग कुछ भी करें तो उसके बहुत ही बहुत पुअर रिजल्ट्स देखे गए हैं। तो स्टेज थ्री हो जाने के बाद अब आपका ट्रीटमेंट इस पर डिपेंड करता है कि अब आपको पेन कितना है, आपकी एक्टिविटीज़ कितनी मैनेज कर पा रहे हैं, और हम कंजर्वेटिवली इस इस स्टेज को जिसमें कि आप अगर कंफर्टेबली बिना किसी ज़्यादा ज़्यादा दिक्कत के अगर आप अपने आप को मैनेज कर पाएँ तो चलाएँ, जब तक कि आपको डे टू डे एक्टिविटीज़ में फ़र्क ना लगने लगे, क्योंकि उसके बाद आपके लिए ऑप्शन बेस्ट एक जो लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट के लिए रहेगा वो hip replacement रहेगा। अब ये रही स्टेज थ्री की बात। अब स्टेज फोर जो फाइनल स्टेज है उसमें क्या होता है? अब क्योंकि आपकी स्टेज थ्री में बोन की शेप ख़राब हो चुकी थी, ऐसा ही चेंजेस आपके कप में भी आने शुरू हो जाते हैं। तो जब दोनों तरफ से बोन ख़राब हो जाती है, डैमेज हो जाती है, तो आपका जो नॉर्मल हिप जो पहले इस तरह का दिखता था स्मूथ चिकनाई के कार्टिलेज के साथ, वो अब डैमेज होने के बाद फाइनली आपका इस तरह से ख़राब हो जाता है। तो ऐसी वाली स्टेज जहाँ पे आपके बॉल और आपके कप दोनों में आर्थराइटिस के चेंजेस आने लग जाएं, उसको स्टेज फोर कहते हैं। और स्टेज फोर में आपके लिए बेस्ट ऑप्शन पेन को देखते हुए टोटल hip replacement रहता है। तो ये आपका एक ब्रीफ ओवरव्यू था कि अलग अलग स्टेजेस MRI में रिपोर्ट में क्या क्या आपको पढ़ने को मिलता है, हर चीज़ का क्या सिग्निफिकेंस है। हर स्टेज के अलग अलग ऑप्शंस हैं, हर स्टेज की अलग अलग ट्रीटमेंट है, लेकिन हर स्टेज हर पेशेंट के लिए अलग तरह से देखी जाती है। इसी तरह से आपकी जो कोर बीमारी थी, जो एक्चुअल प्रॉब्लम थी जिसके कारण से AVN हुआ, ये आपकी ये भी आपकी ट्रीटमेंट को बहुत हद तक अफेक्ट करता है। तो आपकी MRI की रिपोर्ट पर सिर्फ आपका ट्रीटमेंट हो जाना पॉसिबल नहीं है। आपका फाइनल ट्रीटमेंट तब डिसाइड होता है जब आपको क्लिनिकली एक डॉक्टर देखते हैं, एग्जामिन करते हैं, आपकी सारी हिस्ट्री देखते हैं, आपके रिस्क फैक्टर्स देखते हैं, तब आपके लिए बेस्ट ट्रीटमेंट सजेस्ट करते हैं। अगर आपको MRI पर ऐसी कोई रिपोर्ट डिटेक्ट हुई है जिसमें आपको एक बीमारी डिटेक्ट हुई है, इनमें से कोई ऐसी स्टेज है, तो आप अपनी रिपोर्ट हमें शेयर कर सकते हैं।
ऑनलाइन या ऑफलाइन कंसल्टेशन भी प्रोवाइड कर सकते हैं एंड हम आपके लिए बेस्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। और hip replacement और एवैस्कुलर नेक्रोसिस से जुड़ी हुई जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि और ऐसी वाले आने वाले वीडियोस को आप मिस ना करें। Thank you.